दोस्तो एक्जाम हित्र में एक बार फेर से आपका स्वागता आश्या करता हूँ आप सभी एच्छे होंगे दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे अठली प्यारिवाज पर मेडिकल यूइनिश्टी ABVMU के पिरामेडिकल कोर्सेज के ओनलाइन आवेदन हो स्टार्ट कर करेंगे तो इसमें आपका 12th मार्क के बेसेज पर एडिमिशन प्रोसेजर हो कम्प्लिट किया है जाएगा तो इसका आप एपलाई कब से कब तक कर सकते हैं फीज क्या रहेगी सारी जानकर इस वीडियो मिलेगी वीडियो को सुरूशन तक जरूर देखिए और दोस्तों गर दिखाई दे रहा होगा apply online for entrance examination 21 session के लिए तो simply आपको इस पर क्लिक कर देना जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो courses अभी paramedical के लिए आवेदन वाएंगे जा रहे हैं तो उनका यहाँ पर दिखाई देगा BSC nursing के वो already complete हो रुके हैं तो यहाँ पर MSC nursing और post basic के वो already हो रुके हैं त तो paramedical courses वाले section में आएंगे तो यहाँ पर paramedical में 21 session के लिए आपके BSC Operation Theater Technician क्या है Bachelor of Physiotherapy का है BSC Medical Laboratory Technics का है और यहाँ पर audiology speech language pathology का है जो BASLP के नाम से जानते हैं और नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर एक और link दिखाई देगा जो Boptometry के लिए और radiological imaging techniques के लिए तो इ BSC Radiological Imaging Techniques का अलग से इन में link दे रखा है तो जैसे BSC Optometry के लिए apply करना है तो आपको simply view details वाले पर click कर देना है आप जैसे view details वाले पर click करेंगे तो आपको सारी जो जितनी details है वो सारी सारी यहाँ पर show हो जाएगे आप जैसा ही यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका कब से कब तक apply करना है तो अगर यहाँ पर आपके prospect वो जारी कर दिया है तो prospect आप download कर सकते हैं तीन नॉबर से आपके आवेदान वो start कर दिये गए हैं 6 December इसकी जो last date रखी गई है और आपका इसमें entrance exam नहीं होगा merit list के basis पे दोस्तों आपका इसमें admission procedure वो complete किया जाएगा तो merit list है वो चीज December से start आपकी कर दी जाएगी अब इसमें जो application fees की बात करें दोस्तों तो अंध रिजर्व category या OBCS बिलोंग करते हैं उनके लिए 100 रूपीज है SC ST जो रिजर्व category होने के लिए 80 पीज इसमें आपके परामेडिकल courses के लिए रखे गए हैं इसमें आपको apply किस तरीक से अगर आपको details में इसकी information चाहिए तो यहाँ पे आप इसका browser है वो भी download कर सकते हैं इसमें आपको सबसे पहले registration करना हुआ registration करने के लिए आपको scroll up करक अगर आपने already registration कर रखा है तो आपको login करना अगर नहीं कर रखा है तो आप यहाँ पे click करके आप इसका registration कर सकते हैं अब काफी सारी student का यह doubt था कि other state के student apply कर सकते हैं यह नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों उत्तरपरदेश के reservation के जो rules है उसके according other state के apply कर सकते हैं लेकिन इनमें उनको general category में count किया जाएगा reservation का lab है उनको नहीं मिलेगा चाहिए वो OBC से हो SCST से AWS किसी भी category से हो लेकिन उन्हें general category में ही count किया जाएगा आप इसके लिए apply कर सकते हैं अब इसमें कौन कौन से colleges में admission मिलेगा तो दोस्तों इसमें आपको admission government के लिए भी और private के लिए भी इसम के लिए आवेदन कर सकते हैं अब बात करें आपके seat matrix की और fees structure की दोस्तों इनके prospect में विल्कुल के लिए mention किया गया the list of eligible colleges along with their details regarding number of seats fees structure ETC will be displayed before the candidate will be filling locking of choices before counselling तो counselling से पहले आपको ये list वो show कर दी जाएगी अभी ना आपको fees structure इसमें show किया गया ना ही कितनी seat है कौन कौन से college इसमें participate करेंगे क्योंकि अटल भी हरी वासपे medical university उत्रपरदिश के दौरारा first time है ये rules follow किया जारे इससे पहले जो private college थे या government college थे व के लिए admission procedure वो complete किया जाएगा तो हर एक state में medical university होती है उस medical university के दौरा state में जितनी private या government college होते है उनमें entrance exam के थूर प्राइमेडिकल में आप B.A.C. नर्सिंग owners के लिए entrance exam के थूर ही इसमें admission लिया जाएगा तो इसी basis पे ही अटल भी हरी वास पी medical university उत्रपरदेश में भ रहेगा उनको इसमें chances ज्यादा रहेगा क्योंकि merit आपकी उसी basis पे बनेगी अगर कोई भी doubt है कोई भी comment box में पूछ सकते हैं मुझे इंस्टा करना है फॉलो करके वहाँ से भी जानकरी ले सकते हैं बाकी कि आप details है इनके जो prospect दे रखा है उसमें आप जानकरी ले सकते हैं को सब्सक्राइब जर्ब कर लें जिसे कोई भी information मिसना हो धन्यवाद जय ही जय वारत